नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है brain electrical oscillation signature profiling. आइए देखते हैं विस्तार से कि आखिर यह है क्या। सबसे पहले कि यह चर्चा में क्यों है, तो उत्तर प्रदेश के हाथरस में 19 वर्षीय दलित लड़की से कथित बलात्कार और हत्या की जांच कर रही सीबीआई अधिकारियों की एक टीम इस अपराध से संबंधित चार आरोपियों के साथ गांधीनगर स्थित फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी पहुंची है। इन चारों आरोपियों का brain electrical oscillation signature profiling test के आधार पर परीक्षण किया जाएगा। अब हम यह देखते हैं कि brain electrical oscillation signature profiling या संक्षेप में BEOSP test आखिर है क्या। तो BEOSP test को ब्रेन फिंगरप्रिंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। इसमें पूछताछ का जो तरीका होता है वह न्यूरो मनोवैज्ञानिक तरीके पर आधारित होता है, जिसमें अपराधी या आरोपी के मस्तिष्क की प्रतिक्रिया का अध्ययन किया जाता है और फिर इस अध्ययन के आधार पर इस अपराधी या आरोपी के अपराध में भागीदारी की जांच की जाती है। इस टेस्ट में मानव मस्तिष्क के विद्युत व्यवहार के अध्ययन की जो प्रक्रिया होती है उसे इलेक्ट्रोएन्सेफलोग्राम कहा जाता है। इस टेस्ट के अंतर्गत आरोपी की मेडिकल जांच के पश्चात दर्जनों इलेक्ट्रोड युक्त एक टोपी उसे पहनाई जाती है और फिर उसके बाद अपराध से संबंधित दृश्य या श्रव्य सामग्री उसके समक्ष लाया जाता है और उन सामग्रियों को देखने या सुनने के पश्चात अपराधी या आरोपी के मस्तिष्क तंत्रिका में होने वाले परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है और अध्ययन के परिणाम स्वरूप यह सुनिश्चित किया जाता है कि यह जो अपराधी है या आरोपी है, अपराध में इसकी भागीदारी है या भागीदारी नहीं है। फॉरेंसिक साइंस के वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार अभियुक्त के प्रति निष्पक्षता को बरतने के लिए उनके एलबाई को आधार बनाया जाता है। एलबाई का अर्थ है कि अपराध के समय किसी दूसरे जगह उपस्थित होने का कथन, जिसमें यह सिद्ध करना होता है कि वह व्यक्ति दोषी है या दोषी नहीं है। और इसमें अपराधी के समक्ष दो परिकल्पना या हाइपोथेसिस को प्रस्तुत किया जाता है। इसमें जो परिकल्पना प्रस्तुत की जाती है वह अपराध से संबंधित होता है और दो परिकल्पनाओं को प्रस्तुत करने के बाद फिर अपराधी के मस्तिष्क में होने वाली प्रतिक्रिया का परीक्षण किया जाता है। अपराधी के मस्तिष्क में जो प्रतिक्रिया होती है वह इस बात पर आधारित होती है कि जो घटना घटी है उस घटना का केवल उसे ज्ञान है या उस घटना का उसे वास्तविक अनुभव भी है, मतलब यह कि उसमें उसकी भागीदारी भी है। अब हम यह देखते हैं कि BEOSP एवं पॉलीग्राफ में क्या अंतर है। तो हमें यह पता है कि BEOSP परीक्षण में न्यूरो मनोवैज्ञानिक अध्ययन को आधार बनाया जाता है, जिसमें प्रश्नोत्तर सत्र शामिल नहीं होता है। मतलब यह कि अपराधी से या आरोपी से किसी प्रकार का प्रश्न या उत्तर नहीं किया जाता है। जबकि पॉलीग्राफ परीक्षण में आरोपी व्यक्ति को प्रश्नोत्तर सत्र में शामिल किया जाता है और इस सत्र में शामिल आरोपी के शारीरिक संकेतकों जैसे रक्तचाप या ब्लड प्रेशर, पल्स रेट, सांस, इनका परीक्षण किया जाता है और इन परीक्षणों के आधार पर इस निष्कर्ष में पहुंचा जाता है कि यह व्यक्ति अपराध में शामिल था या अपराध में शामिल नहीं था। अब हमें यह पता है कि एक व्यक्ति तनाव के समय अपने शारीरिक संकेतकों को नियंत्रित करने में सक्षम हो सकता है। यही कारण है कि BEOSP परीक्षण ज्यादा सटीक परिणाम देता है। अब हम यह देखते हैं कि FSL यानी फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी आखिर क्या है। तो इसकी स्थापना 1974 ईस्वी में की गई है। फॉरेंसिक विज्ञान और तकनीकी जांच से संबंधित यह भारत की प्रमुख प्रयोगशाला है। यहां पर suspect detect system, computer forensic, narco analysis सहित मोबाइल लेबोरेटरी की भी व्यवस्था है। मोबाइल लेबोरेटरी का यहां पर अर्थ है कि इसमें अपराध से संबंधित घटना स्थल पर जाकर अपराध से संबंधित नमूने को एकत्र किया जाता है। एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार 2019 ईस्वी में एफएसएल ने सबसे ज्यादा फिंगरप्रिंट के नमूने की जांच की, जो लगभग 70,000 है। और एफएसएल के डेटाबेस में 21 लाख व्यक्तियों के फिंगरप्रिंट मौजूद हैं। इसी वर्ष के प्रारंभ में भारत सरकार के द्वारा विश्वास मतलब video integration and state wide advanced security project को प्रारंभ किया गया। इसमें गुजरात के 34 जिलों में 7000 से अधिक सीसीटीवी को इंस्टॉल किए जाने की व्यवस्था है। इसके अंतर्गत ट्रैफिक जंक्शन सहित शहर के प्रवेश एवं निकास मार्ग पर इन कैमरों को इंस्टॉल किए जाने की व्यवस्था है। इसमें एफएसएल की साइबर अपराध प्रयोगशाला को अपराध जांच से संबंधित कोई भी लाइव फीड भेजने की भी व्यवस्था है। अब अगला सवाल यहां पर यह है कि BEOSP से प्राप्त जो साक्ष्य हैं, क्या वह न्यायालय में प्रस्तुत किए जा सकते हैं या न्यायालय में क्या उसे एक साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है? तो इसका जवाब है संपूर्ण रूप में नहीं, क्योंकि सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्य मामला 2010 ईस्वी में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि नार्को एनालिसिस, पॉलीग्राफ और ब्रेन मैपिंग परीक्षणों को किसी भी व्यक्ति पर उनकी सहमति के बिना मजबूर नहीं किया जा सकता और परीक्षण के परिणामों को साक्ष्य के रूप में पूरी तरह स्वीकार नहीं किया जा सकता। हालांकि परीक्षणों के दौरान किसी भी जानकारी या सामग्री को साक्ष्य का हिस्सा बनाया जा सकता है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने brain electrical oscillation signature profiling क्या है इस पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.